अब देखिए डिस्क्रीट सीरीज की बात करते हैं। अच्छे समझना है बच्चे, हमें समझना बहुत जरूरी है ताकि ये रट्टाफिकेशन ना लगे। उसके बाद प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करना है, मीन मीडियन मोड एक बार हो जाए, फिर इससे रिलेटेड प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करके हम आगे बढ़ेंगे साथ के साथ। ये सारी क्लासेस जो आपके फोल्डर में है रिकॉर्डेड क्लासेस, ये लेटेस्ट क्लास ही है, बिल्कुल लेटेस्ट क्लासेस है, इसमें कोई डाउट नहीं है। अभी वो जो क्लासेस जो हुई थी वो मान के चलिए कि 20 से 25 दिन, 30 दिन पहले ही हुई हैं वो क्लासेस सारी, तो वो लास्ट ईयर की क्लासेस है ऐसा नहीं है, 20 टू 30 डेज पहले की ही क्लासेस है, जिसमें से आप टाइम सीरीज, प्रोबेबिलिटी, ये दो टॉपिक को आप उसमें से कवर कर लेना, आपका जैसा ही टाइम होता है, ठीक है। क्योंकि वो टॉपिक तो बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड है, उसमें तो सीधा आपको वैसे ही करना होगा, तो वो आप मैनेज कर लेंगे। बाकी इन सब चीज़ों में कॉन्सेप्ट है तो लाइव में ज़्यादा बेटर समझ में आता है, तो इसलिए मैं इन क्लासेस को पूरा लाइव आपको दे रहा हूँ। बाकी पूरा कोर्स करके मैंने आपको दे दिया है, और आपको ये कोर्स कोई 2 साल 3 साल पहले वाला कोर्स नहीं दिया है आपको, ये क्लियर है। तो ये चीज़ें आप उसके अंदर मैनेज कर लें। और बाकी मैं measurement of central tendency, dispersion, skewness, kurtosis, ये ज़्यादा पेपर में आते हैं, तो मैं यहाँ से क्वेश्चंस को आपको ज़्यादा अभी प्रैक्टिस करवाऊंगा। क्लियर है बच्चे? एंड इंडेक्स नंबर, ठीक है ना। तो चलिए आइए क्वेश्चन करें। अब बच्चे डिस्क्रीट सीरीज है, तो डिस्क्रीट सीरीज का क्या मतलब है जरा उसको समझते हैं। ये डेटा है और डिस्क्रीट सीरीज मतलब कि डेटा, एक सेम डेटा कितने लोगों ने लोगों ने होल्ड किया हुआ है, कैरी किया हुआ है, उतने नंबर ऑफ पर्सन को उसके सामने लिख देना, इसी को हम बोलते हैं, इसमें फ्रीक्वेंसी इसको कहते हैं और इसको हम डिस्क्रीट सीरीज कहते हैं। तो डिस्क्रीट सीरीज में अगर मैं इसको इंडिविजुअल लिखूं तो बेसिकली मैं इसको लिखूंगा क्या, जैसे आप, मैं एक छोटा सा एग्जांपल लेता हूं तो समझाने की मैं कोशिश करता हूं, जरा समझिएगा। अगर मैं इस क्वेश्चन को एक दो वे में करता हूं, अगर एक तो मैं individual series बना के करता हूं इसको, ज्यादा हो जाएगा, समझाता हूं। मान लीजिए मेरे मेरा एक होटल है, मैं ऑनर हूं और मेरे पास में बहुत सारे रूम खाली हैं और रूम नंबर मैंने दिया हुआ है, room number one, room number two, room number three, room number four, room number five, room number six, ऐसे करके मैंने हर रूम के आगे उस पर नंबर लिखा हुआ है। मैंने गेस्ट आते हैं और मेरा तरीका यही है कि जो पहले आता है उसको रूम नंबर वन दूंगा, जो दूसरे नंबर पर आएगा उसको रूम नंबर टू दूंगा, तो तीसरे नंबर पर आएगा मैं उसको रूम नंबर थ्री ही दूंगा। ये मेरा तरीका है, मैं उसी ऑर्डर को फॉलो करूंगा। क्लियर है? अब मेरे पास में मिस्टर टेन आते हैं, टेन कितने लोग आते हैं, ये एक लोग आते हैं, तो कौन सा रूम नंबर दूंगा इसको, एक दूंगा।
मेरा रूम नंबर वन बुक हो गया, तो कितने रूम मेरे बुक हो गए, मेरा जो है एक रूम बुक हो गया, ठीक है। उसके बाद मिस्टर ट्वेंटी आते हैं और ये कितने लोग होते हैं, ये फाइव लोग होते हैं। तो मैं पांच रूम मेरे और इनको मैं अवेलेबल करवा देता हूँ ट्वेंटी लोगों को। तो मेरे मेरी बुकिंग कहाँ तक हो चुकी है, एक तो पहले कमरा बुक हो चुका था, पांच लोगों को और कम मैंने रूम्स दे दिए। अब मेरी बुकिंग कहाँ तक हो चुकी है कमरों की, तो मेरी बुकिंग हो चुकी है छः तक। इसमें आप ये समझिए पहले कि भैया रूम नंबर एक तक कौन है, मिस्टर टेन है, और एक के बाद रूम नंबर टू से और रूम नंबर सिक्स तक ये कमरा किसको दिया हुआ है, मिस्टर ट्वेंटी को दिया हुआ है। तो ट्वेंटी मैं बोलूं, अगर आपसे पूछूं कि रूम नंबर थ्री में कौन है तो आप क्या बोलोगे जी, वन तक तो ये टेन रहता है, वन के बाद और सिक्स तक नेक्स्ट वाला डेटा है। तो अब टू पे भी ट्वेंटी है, थ्री पे भी ट्वेंटी है, फोर पे भी ट्वेंटी है, रूम नंबर फाइव पे ट्वेंटी है, सिक्स पे भी ट्वेंटी है। ये बात समझ रहे हैं। इसी तरीके से मेरे पास में मिस्टर थर्टी आते हैं, ये बारह लोग आते हैं, बारह रूम चाहिए मिस्टर थर्टी को, तो बारह रूम चाहिए तो मिस्टर थर्टी को मैं बारह देता हूँ। तो मेरी बुकिंग कहाँ तक हो चुकी है, सिक्स ऑलरेडी बुक हो चुके हैं, सिक्स कमरे, बारह और मैं कमरे देता हूँ तो अट्ठारह तक मेरी बुकिंग हो चुकी है। अब आप इस बात को समझिए कि रूम नंबर सेवन पे अगर कोई, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब कि रूम नंबर सिक्स तक तो ट्वेंटी है और रूम नंबर सिक्स के बाद रूम नंबर एटीन तक किसको ठहरा है, थर्टी को ठहरा है। ये बात समझ रहे हैं आप, क्लियर है। और इसी तरीके से मिस्टर फोर्टी ट्वेंटी रूम्स और लेते हैं तो ये मेरे पास में थर्टी एट तक बुकिंग हो जाती है। नाइनटीन बुकिंग और ले लेते हैं तो मेरे पास में फिफ्टी सेवन तक बुकिंग हो गई। और मिस्टर सिक्सटी नौ रूम्स ये इनको और चाहिए तो नौ रूम इनमें देता हूँ इनको और, तो ये मेरे पास में सिक्सटी सिक्स हो गए और मेरे पास में ये सेवेंटी हो गए। क्लियर है बच्चे? ये आप समझ पाए कि बेसिकली ये क्या है। इसी को हम बच्चे क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं सी एफ, इसको हम बोलते हैं सी एफ। क्लियर है कि कौन सा डेटा कहां तक है। अगर मैं आपसे बोलता हूं जरा मुझे बताओ कि आ, रूम नंबर 42 पे कौन है, तो आप देखोगे यार रूम नंबर वन तक, सिक्स तक, एटीन तक बुकिंग है, थर्टी एट तक, फिफ्टी सेवन तक बुकिंग है, थर्टी एट के बाद फिफ्टी सेवन तक बुकिंग किसकी जा रही है, फिफ्टी की, तो फोर्टी एट पे कौन है, फिफ्टी है। क्लियर है बच्चे, समझ में आया? अब आपके पास में टोटल कितने नंबर ऑफ पर्सन है या नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन है या डेटा, कितने डेटा हैं, तो वो समीशन एफ करके पता लगेगा। तो आप कर लेना है। तो आपके पास में सिक्स और एटीन और आपके पास में ये ट्वेंटी, थर्टी एट और नाइनटीन फिफ्टी सेवन सम करेंगे तो आपके पास में कितना आया ये सेवेंटी। अगर आपका ये सम और ये लास्ट वाला सेम आ गया तो मतलब आप बिल्कुल ठीक चल रहे हैं। क्लियर है? अब आपके पास में आ गई, चलिए मैं इसको थोड़ा सा टेबल में ही कर लेता हूँ, ज़्यादा बेटर लगेगा आपको भी।
प्रॉपर होना चाहिए ना प्रेजेंटेशन, क्योंकि पीडीएफ आप बार बार पढ़ते हो, रिवाइज करते हो, गंदा सा होगा तो आपका ही मन नहीं करेगा ये पीडीएफ उठाने का। हाँ ठीक है बच्चे, अब आपके पास में वही तरीका है, आपके पास में सिमिलर हम उसी मेथड्स को, उसी वे को फॉलो करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, स्टेप नंबर असेंडिंग ऑर्डर में ऑलरेडी डेटा अरेंज है तो आपको करने की नीड नहीं है, और डिस्क्रीट सीरीज में ऐसा हमेशा मिलेगा आपको। Size of median, size of median equals to n plus 1 divided by 2 twelfth term. Clear है बच्चे? Size of median equals to n, n हमारे पास में क्या है, 70 plus 1 divided by twelfth term. तो size of median equals to 71 upon 2 with term, जो कि इक्वल्स टू आएगा 35.5 फिफ्थ टर्म। अब बच्चे यहाँ पर आप देखें कि आपका, आ, 35.5 प्लेस पे कौन मिलेगा, तो ये तो 38 के बाद, 18 के बाद 38 तक 40 है, तो भाई ऑब्वियसली 30, आप इसको तो यही लिखोगे ना मीडियन के लिए, क्या लिखेंगे आप, लिखोगे मीडियन के लिए median equals to 35th place plus 36th term and divided by 2, ये करोगे। अब देखो 35th place पे कौन होगा, 18 के बाद तो 38 तक कौन है, मिस्टर 40 है, तो भैया 35 पे कौन होगा, 40, और 36 पे भी कौन मिल रहा है आपका, 40 मिल रहा है, एंड प्लस डिवाइडेड बाय 2, तो क्या इसका आंसर है, 40 आपका फाइनल आंसर है। तो अब मेरी बात समझ गए डिस्क्रीट सीरीज को, कोई डाउट किसी बच्चे को? उम्मीद करता हूँ बहुत बेहतरीन तरीके से और अच्छे तरीके से आप चीज़ों को समझ पा रहे होंगे। क्लियर है बच्चे? तो डिस्क्रीट सीरीज में ये था आपका। बात करते हैं आप कॉन्टिन्यूस सीरीज की। तो कॉन्टिन्यूस सीरीज में भी आपको सिमिलर इसी तरीके से the marks obtained by the 100 students in a certain examination are given below, calculate the median marks. ये बड़ा बेसिक टॉपिक लेके चल रहे हैं हम। पहले आपका, क्योंकि आपका रिवीजन हो जाए जो आपने पहले थोड़ा बहुत पढ़ा हुआ है, उसके बाद हम इस टॉपिक को आगे बढ़ाएंगे तो कंफर्टेबल होकर के आप चीज़ों को पकड़ पाएंगे।
बस हमें इसमें एक सी एफ का कॉलम चाहिए, बस। सी एफ, तो सी एफ कैसे निकालते हैं? फर्स्ट वाला सेम, नाइन प्लस करेंगे नाइनटीन एंड ट्वेंटी फाइव प्लस करेंगे तो फोर्टी फोर, थर्टी प्लस करेंगे सेवेंटी फोर, सिक्स डालेंगे eighty and ninety and hundred. Clear है बच्चे? और समीशन एफ इक्वल्स टू क्या आ गया आपके, ऑलरेडी गिवन है हंड्रेड। बस एक चीज का फर्क है, पहले साइज ऑफ आप मीडियन निकालते हैं, साइज ऑफ मीडियन, इसमें फॉर्मूला थोड़ा चेंज हो गया, एन प्लस वन नहीं है, सिर्फ ओनली एन बाय टू। बच्चे गलती करते हैं एग्जाम में, ध्यान रखिएगा, एन बाय टू एथ टर्म है। क्यों है ऐसा? क्योंकि बच्चे हमारा आंसर चाहे असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करें डेटा को, चाहे डिसेंडिंग ऑर्डर में हम अरेंज करें, हमारा आंसर सेम आना चाहिए। बट एन प्लस वन कर करके कॉन्टिन्यूस सीरीज के केसेस में हमारा आंसर डिफर होता है, तो इसलिए एन बाई टू हम यहाँ पर अप्लाई करते हैं। और ये कॉन्टिन्यूस सीरीज है, देख रहे हैं डेटा एब्सोल्यूट गिवन नहीं है, डेटा एक रेंज में है। आप सॉल्व करेंगे साइज ऑफ मीडियन के लिए, size of median equals to N क्या हमारे पास में hundred by two th term, size of median equals to fiftieth term. Clear है बच्चे? अब फिफ्टियथ टर्म का मतलब हो गया आपके पास में, ये समझ में आएगा आगे आपको। यहाँ पर एक फॉर्मूला है आपका, फिफ्टियथ टर्म आपका है, तो फिफ्टियथ टर्म कहाँ पर है बताएँ जरा, इसमें तो नहीं है, ये तो फोर्टी फोर तक ही है, तो फिफ्टियथ टर्म इसमें आएगा ना आपका, तो आपका सिलेक्शन हो गया इस इंटरवल का। क्लियर है? फिर से मैं बता रहा हूं, आपने क्या करा, इस इंटरवल को सेलेक्ट कर लिया, किससे देख करके, फिफ्टियथ से, फ्रीक्वेंसी एफ के अंदर जा, जाकर के देखा आपने फिफ्टी इसके अंदर लाई कर रहा है। अब इसमें आपके पास में मीडियन का जो फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, <coughs> Median equals to L plus N by two H term minus C F upon F into class interval I. जो आपका इंटरवल का सिलेक्शन हुआ उसका जो लोअर लिमिट है आपके पास में, वो आपके पास में क्या है, एल है 30। क्लियर है बच्चे? तो एल इक्वल्स टू क्या है 30। एन बाई टू एथ टर्म क्या है आपके पास में, ऑलरेडी निकाल चुके हैं आप फिफ्टी एथ। और सी एफ आपके पास में क्या है बच्चे, तो जो आपके पास सी एफ है ये सी एफ नहीं होता, इससे ऊपर वाले को हम लेते हैं सी एफ, दिस वन 44। क्लियर है। और एफ क्या है, तो जिस इंटरवल को सिलेक्ट करा उसमें आपका एफ क्या है, ये आपका एफ है 30। और आई आपका होता है बच्चे जो आपके पास में क्लास इंटरवल लिया उसके अंदर गैप कितने का है, इसमें गैप कितने का आपका 10 का। तो बस अब आपको अपने फॉर्मूले में इसको अप्लाई करना है और कुछ नहीं करना अब आपको। तो आइए median equals to L, L क्या है हमारे पास पे 30 plus N by two fifty minus C F forty four upon F thirty into I ten. आपके पास तो कैलकुलेटर है, यूज कर सकते हैं, मेरे पास भी यूज कर सकते हैं, बट जहां तक हो रहा है अपने आप वही कर लेते हैं। प्लस सिक्स बाय थर्टी तो one upon five into ten and median equals to thirty plus, इसको सिंप्लीफाई करा आपने two and median equals to thirty two. ये आपका आंसर है। क्लियर है बच्चे? तो उम्मीद करता हूं कि कंटिन्यूस सीरीज में भी आप लोगों को मीडियन कैलकुलेट करना आ गया है अच्छे से। क्लियर है बच्चे? कोई डाउट किसी बच्चे को तो प्लीज पूछेंगे। और जैसे आपके पास में एक क्वेश्चन है, अब यहाँ पे चैलेंज क्या है, ये आपका होमवर्क का पार्ट है, ठीक है। अब देख रहे हैं कंटिन्यूस सीरीज है, ये बात तो समझ में आ गया आपको, लेकिन एक प्रॉब्लम है कि ये आपका क्या है, ये आपका एक इंक्लूसिव सीरीज है। और कंटिन्यूस सीरीज की मैं बात करता हूं तो कंटिन्यूस सीरीज में आपका इंक्लूसिव भी होता है, एक्सक्लूसिव भी होता है, लेस देन भी होता है, मोर देन भी होता है, मिड वैल्यू भी होता है। लेकिन आपको जब भी कभी काम करना हो, जब भी क्वेश्चन को सॉल्व करना हो, तो वो एक्सक्लूसिव सीरीज को ही सॉल्व करेंगे, पर ये तो इंक्लूसिव है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको यहाँ पर एक काम आ गया कि आप इंक्लूसिव को एक्सक्लूसिव में ट्रांसफर करेंगे। ऑलरेडी मैंने introduction of continuous series mean के केसेस में मैंने अच्छे समझाया कि how to convert inclusive series into exclusive series, how to convert less than into exclusive series, how to convert more than into exclusive series, how to convert mid value into exclusive series. तो वैसी मेथड से आप इसको कन्वर्ट करेंगे और कन्वर्ट करने के बाद सिमिलर प्रोसेस आपका फॉलो हो जाएगा जो आपने यहाँ पर करा है। तो ये कुछ क्वेश्चन आप करेंगे इसको।
क्लियर है बच्चे? सिमिलर क्वेश्चन है और यहाँ पे मिड वैल्यू हो गई है, तो आप पहले इसको एक्सक्लूसिव में कैसे कन्वर्ट करेंगे। यहाँ पे मिसिंग फ्रीक्वेंसी, ये क्वेश्चन है जिसको मुझे आपको करवाना है, जो कि मैं नेक्स्ट क्लासेस में करवाऊंगा। तो मैं ऐसी उम्मीद करता हूँ कि मीडियन का टॉपिक आप नेक्स्ट क्लासेस में इस असाइनमेंट को पूरा मिलेगा, इसको वाइंड अप कर करके आप नेक्स्ट क्लासेस में आए और इसमें से जो दो तीन क्वेश्चन हैं जो आपके डाउट्स हैं वो मैं आपका लेकर के मीडियन का टॉपिक को फिनिश करूंगा। क्लियर है बच्चे? फिर हम आ जाएंगे मोड पर, एक क्लासेस में मोड फिनिश, फिर हम आएंगे एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चंस के ऊपर, एग्जाम में कैसे मीन मीडियन मोड में रिलेशंस के ऊपर कैसे क्वेश्चन पूछता है, फिर हम पी वाई क्यू और उसके बाद हमारा मीन मीडियन मोड का टॉपिक फिनिश होगा। अब इसमें हम कुछ और टॉपिक्स भी हैं आपके पास में, आ, तो उस टॉपिक को भी हम आगे इसमें डिसाइल, ये सारी चीज़ें टॉपिक हैं। क्लियर है? इस टॉपिक को भी हम कवर करेंगे। तो नेक्स्ट क्लास से मिलते हैं। Thank you ji, thank you so much.